So hello and welcome guys, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक गुड न्यूज़ के बारे में जो आप नहीं जानते। जी हाँ गाइस, इस वीडियो को एंड तक देखें। इस वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, साथ में ये वीडियो होने वाली है बहुत ही खास, तो वीडियो को एंड तक देखें। सो हेलो गाइस, मेरा नाम है राजेंद्र और आप देख रहे हैं Android Bulb चैनल। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं गाइस कि यहाँ पे अभी जो है रात के दो बज रहे हैं, जो कि आप कह सकते हैं सुबह हो चुका है, और यहाँ पे दो बजे मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ। यहाँ पे मुझे सबसे पहले आपको ये बताना था, इसलिए मैं ये वीडियो को शूट कर रहा हूँ। और देखते हैं ये कब तक ये पब्लिश हो जाता है और मैं इसमें कुछ एडिटिंग वगैरह थोड़ा बहुत करूँगा। तो चलिए वीडियो के टॉपिक पे चलते हैं और फिर मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को करना है लाइक, और लाइक करने के बाद आपको एक अच्छा सा जो है कमेंट आपको कर देना, क्योंकि यहाँ पे मैं इतनी रात को आपके लिए वीडियो जो है बना रहा हूँ, तो एक कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ Code Assist के बारे में। अगर आपको नहीं पता Code Assist के बारे में, तो मैंने कुछ दिनों पहले एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें बताया था कि Code Assist क्या होता है। नहीं पता तो फिर भी मैं आपको एक शॉर्ट में बता देता हूँ कि यहाँ पे जैसे कि आप स्केचवेयर में कोई भी एप्लीकेशन बनाते थे, उसी तरह सेम आपको यहाँ पे स्केचवेयर में तो आप विदाउट कोडिंग करके आप एप्लीकेशन बनाते थे, लेकिन वो जैसे कि आपको पता है कि स्केचवेयर अब जो है PlayStore में नहीं है, हो सकता है दो हज़ार बाईस में आए, लेकिन अभी उसका कोई भी उम्मीद नहीं है। मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, अगर आप वो वीडियो नहीं देखें तो देख लीजिएगा। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ए I D के बारे में भी मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं, अगर आप वो वाले वीडियो नहीं देखें तो वो भी आप वीडियो को देख लीजिएगा। वहाँ पे क्या होता था कि आप एंड्रॉयड स्टूडियो की तरह जो है एप्लीकेशन बना सकते थे, लेकिन उसमें बहुत सारे बग्स होने की वजह से, बहुत सारे एरर आने की वजह से यहाँ पे ए I D पे बहुत सारे यूज़र जो है सही से वर्क नहीं कर पा रहे थे। तो यहाँ पे उसी को देखते हुए यहाँ पे एक एप्लीकेशन लॉन्च हो गया गाइस, फाइनली यहाँ पे लॉन्च हो चुका है। मैंने लॉन्च से पहले, रिलीज़ से पहले मैंने इस पे वीडियो बना रखा है, अगर आप वो वाली वीडियो नहीं देखें तो देख लीजिएगा। इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप चाहे तो देख सकते हैं। यहाँ पे बात कर लेते हैं Code Assist. जी हाँ गाइस, एक Code Assist एप्लीकेशन है, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, आप वो वीडियो को ज़रूर देखें। फिर भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, इस वीडियो को एंड तक देखें गाइस। तो ये वीडियो बहुत ही खास वीडियो है, क्योंकि यहाँ पे अब जो है आप एंड्रॉयड फ़ोन से एक प्रोफेशनल, जैसे एंड्रॉयड स्टूडियो में, एंड्रॉयड स्टूडियो तो आपको पता होगा कि एंड्रॉयड स्टूडियो जो है एक सॉफ्टवेयर है जो कि लैपटॉप या पीसी में इंस्टॉल कर सकते हैं, और उसमें इंस्टॉल करके आप जो है एंड्रॉयड एप्लीकेशन, एक प्रोफेशनल एप्लीकेशन बना सकते हैं। सेम आपको यहाँ पे Code Assist एप्लीकेशन में देखने को मिलेगा। जी हाँ गाइस, तो यहाँ पे बहुत सारे अभी इसमें अपडेट्स जो है धीरे धीरे आ रहे हैं, और यहाँ पे Code Assist जो है ये पहला मेरा यूट्यूब पे सबसे फर्स्ट वीडियो है।
यहाँ पे आपको कहीं भी अभी नहीं मिलेगा। आप डेट भी आज का देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे 23 दिसंबर 2021 है डेट, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे अभी टाइमिंग की बात किया जाए तो यहाँ पे दो बज रहे हैं गाइस। तो यहाँ पे मैं सबसे फर्स्ट वीडियो ये अपलोड कर रहा हूँ जो कि रिलीज़ पे है। तो यहाँ पे मैं आपको रिलीज Code Assist के बारे में अपडेट से रिलेटेड यहाँ पे पहला वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और पूरे यूट्यूब पे यहाँ पे आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे क्या है कि अब जो है Code Assist पहले तो रिलीज़ नहीं हुआ था, मैंने उस वीडियो में ऑलरेडी आपको बता रखा है कि रिलीज़ नहीं हुआ है, लेकिन रिलीज़ कब तक होता है मैं इस पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा, सबसे पहले बनाऊंगा। तो जैसे कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था, मैं फाइनली वीडियो लेकर के आ गया हूँ। तो यहाँ पे Code Assist जो है PlayStore पे रिलीज हो चुका है, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले आपको इसे जो है इंस्टॉल करना है। इसका वर्जन की बात करें तो 1.9 अल्फा वर्जन है ये। तो यहाँ पे वर्जन भी आप देख सकते हैं, हो सकता है वर्जन में थोड़ा मिस्टेक हुआ हो, लेकिन आप देख सकते हैं। तो ये वर्जन है, डेट भी आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे गाइस। तो ये डेट में जो है रिलीज हो चुका है और ये पहला रिलीज है, इसमें अपडेट वगैरह आएंगे। तो सिंपल सा आप देख सकते हैं यहाँ पे आप जो है एंड्रॉयड 12 में भी काम करेगा। इस पर ट्यूटोरियल में विस्तार से बताऊंगा आपको कैसे एप्लीकेशन बनाना है। अगर आपको इस पर वीडियो चाहिए तो इस वीडियो पे जितना ज़्यादा हो सके उतना लाइक करें और अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं, जितने भी एंड्रॉयड डेवलपर्स आपके दोस्त हैं, जो भी एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाने में इंटरेस्ट रखते हैं, तो उन्हें शेयर ज़रूर करें इस वीडियो को। और इस वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक और शेयर करें। कमेंट में हमें ज़रूर बताएंगे कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो यहाँ पे रिलीज हो चुका है फाइनली। अब जो है आप इजीली जो है इसमें वर्क कर सकते हैं। हाँ, थोड़ा बहुत आपको कोडिंग आना चाहिए। अगर आपको कोडिंग नहीं आता फिर भी मैं यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको ट्यूटोरियल बनाऊँगा। बस आप जितना हो सके उतना इस वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे इस। तो यहाँ पे अपडेट की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे एप्लीकेशन PlayStore में जाना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन का लिंक भी दे दूंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे आपको जाना है PlayStore में। PlayStore में जाने के बाद आपको सिंपल सा इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे आपको जो है सब कुछ सिंपल सा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इसमें आपको क्या करना है, प्लस पे क्लिक करना है और नया प्रोजेक्ट जो है आपको क्रिएट कर लेना है। नया प्रोजेक्ट क्रिएट करने के बाद आप जो है यहाँ पे कुछ टाइम्स जो लेते हैं, सॉरी गाइस, यहाँ पे कुछ टाइम्स लगेगा यहाँ पे आपका नेट इंटरनेट कनेक्शन के हिसाब से, क्योंकि डेंसिस जो होते हैं वो इंस्टॉल्स होते हैं। तो यहाँ पे आपका इंटरनेट कनेक्शन थोड़ा सा अच्छा होना चाहिए। सारे इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे आप नॉर्मल एप्लीकेशन जो है रन कर पाएंगे। यहाँ पे नॉर्मल जो, जो होता है फर्स्ट एप्लीकेशन आप कह सकते हैं, वो यहाँ पे रन कर पाएंगे। मैं हालांकि इस पर वीडियो बनाऊंगा, लेकिन स्टेप बाय स्टेप भी बताऊंगा। तो गाइस आज के लिए इतना ही गाइस, बस इतना अपडेट आपको देना था कि यहाँ पे PlayStore पे Code Assist जो है रिलीज हो चुका है फाइनली। आप जो इसमें वर्क कर सकते हैं। और I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम गाइस।